सो जय माता दी दोस्तों, आपको बता दें शारदीय नवरात्र की घट स्थापना आपको कब करनी है, क्योंकि चित्रा नक्षत्र और वैधृति योग के संयोग में कलश स्थापना बिल्कुल शुभ नहीं है। ज्योतिषाचार्यों ने बताया है घट स्थापना का मुहूर्त आप भी इसको जानिए, क्योंकि प्रतिपदा तिथि को माता के प्रथम स्वरूप शैलपुत्री की आराधना के साथ कलश की स्थापना होती है। तो इसको डिटेल में जानेंगे। पंद्रह अक्टूबर को नवरात्रि शुरू हो रही है, उसी दिन कलश की स्थापना होगी। लेकिन इसके साथ ही कई सारे अपडेट हैं जो आप हमारे साथ इस वीडियो में जानेंगे। तो बिना वक्त गवाए चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, शारदीय नवरात्रि की शुरुआत 15 अक्टूबर से हो रही है। इस दिन सबसे पहले कलश स्थापना होगी, इसलिए कलश स्थापना के लिए नक्षत्र मुहूर्त पर विचार करना बहुत जरूरी है। प्रतिपदा तिथि को माता के प्रथम स्वरूप शैलपुत्री की आराधना के साथ कलश स्थापना के लिए भी अति महत्वपूर्ण दिन होता है। कलश स्थापना या कोई भी शुभ कार्य शुभ समय और तिथि में ही किया जाना उत्तम होता है। इस वर्ष कलश स्थापना के लिए नवरात्र के पहले दिन अर्थात प्रतिपदा तिथि में दिन का समय शुद्ध एवं प्रशस्त माना जाता है। लेकिन शारदीय नवरात्रि में दुर्गा सप्तशती का पाठ करना भी बेहद जरूरी है और देवी चरित्र का पाठ सुनना मनुष्य को भी सभी प्रकार की बाधाओं से मुक्त करता है। तो कलश स्थापना के लिए शुभ मुहूर्त प्रतिपदा तिथि होती है। इस साल प्रतिपदा तिथि का मान सूर्योदय से रात में ग्यारह बजकर बावन मिनट तक है, लेकिन पंद्रह अक्टूबर को दिन रविवार को सूर्योदय से ही आरंभ होकर रात में छह बजकर तिरालीस मिनट तक चित्रा नक्षत्र तथा दोपहर ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से वैधृति योग व्याप्त रहेगा। इस प्रकार चित्रा नक्षत्र और वैधृति योग के संयोग से कलश स्थापना करना निषेध माना गया है। इस कारण अभिजीत मुहूर्त में ही आप स्थापना करना शुभ फलदायी होगा। तो अभिजीत मुहूर्त सभी कार्यों के लिए अति उत्तम होता है, जो प्रतिपदा तिथि के दोपहर यानी ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट से बारह बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। आपने हमेशा यही किया होगा कि कलश स्थापना के दिन सुबह उठकर स्नान करके साफ सफाई करके कलश की स्थापना आठ या साढ़े सात बजे नौ बजे तक आपने किया होगा। लेकिन ये सब समय इस बार शुभ नहीं है। इस वजह से दोपहर का समय जैसे ही लगने वाला होगा, यानी लगभग साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह बजे के बीच में आप तब कलश स्थापना कर सकती हैं, उससे पहले नहीं करना है। आपको बता दें नवरात्र की शुरुआत रविवार से हो रही है। यही कारण है कि घरों में माता का आगमन गज की सवारी से होगा, यानी हाथी की सवारी होगी, जो राष्ट्र की जनता के लिए सामान्य फलदायक एवं वर्षा का कारक होगा। पूजा पंडालों में माता के आगमन का विचार सप्तमी तिथि के अनुसार किया जाता है और दशमी तिथि तक होता है। सप्तमी तिथि को शनिवार होने से बंगिया पद्धति के अनुसार देवी का आगमन तुरंग पर होगा। यही कारण है कि अगर आप कलश की स्थापना कर रहे हैं तो पंद्रह अक्टूबर को करेंगे, लेकिन साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह बजे के बीच में। बाकी मैंने कई सारे वीडियो बनाए हैं जिसमें कलश स्थापना करते समय उसका मंत्र, पूजा विधि और साथ ही साथ नवरात्रि में क्या करना है क्या नहीं करना है, बहुत सारी डिटेल दी गई है। आई बटन पर जाके आप वीडियो देख भी सकते हैं। फिलहाल शारदीय नवरात्रि में कलश की स्थापना बहुत महत्वपूर्ण है, जो आप समय से शुभ समय में ही कीजिएगा। मिलते हैं नए अपडेट में, धन्यवाद।